हो सकता है ये कहानी आपकी हो, तो इस कहानी को आप जरूर देखें आपका भी बताता हूँ, और पंडित गौरी शंगर जी लगे अपने गुड़ा भाग में, आदश बाबू के सवालों का जवाब जो देना था, आएए देखते हैं, पंडित जी ने उनके सवालों का क्या जवाब दिया, जजमान, आप दोनों का भविष्य तो एक जैसा ही है, आपकी आयू भी उतनी ही होगी, जितनी आपकी माता की आयू, जितना सुक तुमारी माता को, उतना ही आपको, जिस इस्थान पर उनकी मिरत्य होगी, उसी इस्थान पर आपकी भी मिरत्य होगी, अर्थात, जैसा भव पंडित गौरी संकर जी ने आदर्स बाबु को उनका भविश्य बताकर अपनी दक्षना ली और वहां से प्रिस्थान किया और आदर्स बाबु को पड़ी जी की भविश्य वाणी ने पूरी रात सोने नहीं दिया जैसा भविश्य आपकी माता का वैसा ही आपका जितना सुक तुमारी माता को उतना ही आपको आप दोनों का भविश्य तो एक जैसा ही है बरतन जदी जदी कर लो इसी में मत लगे रहना फिर कपड़े भी धोनें कामचौर कहीं की अभी तक खाना नहीं बना कितनी देर से चलारी हूं तेरे कानों में जू तक नहीं रहनती इतनी देर से जिलारी हो सुना ही नहीं दता एक वार तुझे और सुबह उठकर उन्होंने क्या किया आये दिखते हैं रात को आदर्स बाबु और उनकी पत्नी को नेन तो आई नहीं सुबह आदर्स बाबु जद्धे त्यार हुए और उनकी पत्मी गाड़ी की चावी लेकर पहले से ही इंतियार कर रही थी क्योंकि उन्हें पता चल चुका था कि अब क्या करना है तो आदर्स बाबु सीधे पहुंचते हैं उस जगा जहां उन्होंने अपनी मा को रखा होता है यानि बरत आश्रम और वहां से अपनी मा को साथ लेकर घर के लिए प्रस्थान करते हैं और घर पर उनकी पत्मी पहले से ही उनके आने का इंतियार कर रही है आओ ममी जी आओ अंदर आओ पहले तु अपनी सास से शमा मादो उनकी सासुमाने उन्हें गली से लगा लगा क्योंकि मा आखिर मा होती है जिन आदर्स बावो को कल रात नेंद नहीं आई थी आज मा के आजाने पर चेहरे पे एक अजीव सी परसंड़ता थी वो जान चुके थे कि असली सुख कहा है उनको आज बहुत ही मीठी नीद आईगी दोस्तो मा अखिर मा होती है जब जरूर करें तहने वाद